नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे मंजूर एहतेशाम का उपन्यास सूखा बरगद। इसके बारे में जानेंगे। आधुनिक काल की एक विशेष कृति है और इसी कृति के माध्यम से लेखक क्या बताना चाहते हैं, क्या मुख्य मुद्दा और विषय है जो इस उपन्यास में उन्होंने उठाया है, वो आज हम विस्तार से देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम देखें तो इस सूखा बरगद एक उपन्यासिक कृति है या उपन्यास है और इसके लेखक कौन है? मंजूर एहतेशाम इसके लेखक हैं। प्रकाशन वर्ष इसका देखें तो राजकमल प्रकाशन में सबसे पहला जो प्रकाशन सत्रह सौ नवासी ईस्वी में इसको प्रकाशित किया था। इस उपन्यास को जो सम्मान प्राप्त हुए हैं, श्रीकांत वर्मा स्मृति सम्मान है और भारतीय भाषा परिषद कोलकाता की तरफ से भी इसको सम्मानित किया गया है। इस उपन्यास के जो प्रमुख पात्र हैं, अब्दुल वहीद खान हैं, इनकी पत्नी जो कि सुहेल और रशीदा की अम्मी हैं। इसके साथ साथ सुहेल का दोस्त विजय है और परवेज़ है। ये प्रमुख पात्र हैं। उपन्यास एक बड़ी कृति होती है, तो इसमें ये नहीं है कि सिर्फ इतने ही पात्र हैं, लेकिन जो प्रमुख पात्रों की मैं बात यहाँ पर कर रही हूँ वो यही हैं जिनके माध्यम से ये कथानक आगे बढ़ता है। इसके साथ साथ कुछ और भी पात्र आएंगे जो इस कथानक को सशक्त बनाने में या जो तत्कालीन परिस्थितियाँ हैं उनको दिखाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उनके बारे में भी थोड़ी बात यहाँ पर करेंगे। तो इन पात्रों के माध्यम से अगर हम इस कथाक्रम को समझने का प्रयास करें तो हम देखते हैं कि जैसे भारत स्वतंत्र हुआ, उसके बाद धर्म के आधार पर भारत का विभाजन हो गया। भारत के साथ उसी के हिस्से को अलग कर दिया गया जिसे पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान का नाम दिया गया। देश धर्म के आधार पर बट गया, एक हिंदू धर्म और दूसरा मुस्लिम धर्म। यहाँ पर अगर हम देखें तो आज़ादी के साथ ही भारत में धर्मनिरपेक्षता का मार्ग भी अपनाया गया, लेकिन क्या पाकिस्तान में ऐसा हुआ? पाकिस्तान एक इस्लामी राष्ट्र के रूप में जाना गया। यहाँ पर इन्हीं पात्रों के माध्यम से धर्म को आधार बनाकर जो मानसिक संकीर्णता आ गई है या समाज में जो हिंदू मुस्लिम आपसी संबंधों में विषमता आ गई है, उसी को मुख्य विषय इस लेख लेख में या इस सूखा बरगद नामक उपन्यास में बनाया गया है। बरगद के पेड़ के माध्यम से सुहेल की मनोदशा में दशा के बारे में बताया गया है और ये बताया गया है कि कैसे जो हमारी प्राचीन परंपराएं थी, जो हमारी जड़ें हैं, वो किस प्रकार धीरे धीरे झुलसती जा रही है या समाप्त होती जा रही है। विभाजन के बाद के दौर को अगर हम देखें तो लेखक ने उन, उस दौर की घटनाओं को याद किया है और तत्कालीन माहौल में उसका वर्णन किया है। उन्नीस सौ इकहत्तर में जो भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ, उस समय की घटनाओं को भी इस उपन्यास में समेटा गया है। इसमें जो अब्दुल वहीद खान है, इसके दो बच्चे हैं, बेटा सुहेल है और जो पुत्री है वो रशीदा है।
इन बच्चों की जो माता उसे अम्मी कहकर यहाँ संबोधित किया गया है, क्योंकि मुस्लिम समुदाय में माँ को अम्मी ही कहा जाता है। तो इनके माध्यम से ये बताया गया है कि देश के वातावरण का प्रभाव युवा पीढ़ी पर किस प्रकार पड़ रहा है। सूखा बरगद नामक जो इनका उपन्यास है, इसलिए मुस्लिम वर्ग के मानसिक द्वंद्व को भी व्यक्त किया गया है। कथा के केंद्र की अगर बात करें तो यहाँ कथा के केंद्र में भोपाल का एक शिक्षित मुस्लिम परिवार है और उसके मुखिया कौन है? अब्दुल वहीद खान है। अब्दुल वहीद खान का ही परिवार है जो भोपाल में रहता है और इन्हीं के परिवार के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि देश में जो अल्पसंख्यक समुदाय हैं उसके जीवन में किस प्रकार की समस्याएँ आती है, उसका चित्रण यहाँ पर किया गया है। लेखक ने दोनों पक्षों के झगड़ों के पीछे राजनीतिक मंसूबों को भी रेखांकित किया है कि हिंदू और मुस्लिम में जो झगड़े हो रहे हैं उसमें राजनीति में आने वाले जो लोग हैं या अपने राजनीतिक मंसूबों को पूरा करने वाले जो लोग हैं वो अपने स्वार्थ के लिए कैसे दोनों संप्रदायों में आपसी जो वैमनस्य है या आपसी जो विरोध का भाव वो कैसे उत्पन्न करते हैं। हिंदू और मुस्लिम समुदायों की धार्मिक कट्टरता का भी यहाँ पर उल्लेख किया गया है। इसके साथ साथ अगर देखें तो मुस्लिम वर्ग में थोपे जाने वाले जो अपराध बोध है या परायेपन या अजनबीपन और असुरक्षा की भावना के कारण इस समुदाय में जो बेचैनी का भाव है उसको भी यहाँ पर अभिव्यक्त किया गया है। क्योंकि मुस्लिम परिवार मुख्य केंद्र, केंद्रीय कथा में है तो मुस्लिम समुदाय से जुड़ी हुई जो मुस्लिम अल्पसंख्यक समुदाय माना जाता है उससे जुड़ी हुई परिस्थितियों का यहाँ पर चित्रण यहाँ किया गया है। यहाँ अगर देखें तो जिस हिंदुस्तान को एक हरे भरे बरगद के रूप में देखता है लेखक और जिसकी छाया में उसे शांति मिलती थी, अब वही बरगद का पेड़ रूपी जो प्रेम रूपी जल के अभाव में वो सूख गया है। यानी हिंदुस्तान एक बरगद के पेड़ की तरह है, उसकी जो अलग अलग शाखाएँ हैं अलग अलग धर्मों से जुड़ी हुई प्रतीत होती हैं, क्योंकि जो बरगद का पेड़ है ये ज़मीन पर भी लटकती हुई अपनी जड़ों से एक विशाल रूप धारण कर लेता है या विशाल पेड़ बन जाता है। और इसकी शाखाओं पर जैसे अनेक पक्षी अपना बसेरा बना लेते हैं अलग अलग प्रजातियों के पक्षी यहाँ पर आकर अपना बसेरा बनाते हैं, अपना घर बना लेते हैं, उसी प्रकार उसी बरगद के पेड़ के रूप में भारतवर्ष को यहाँ देखा गया है। और अले अनक अलग अलग जाति संप्रदाय के लोग भारत में रहते हैं, इसीलिए भारत को धर्मनिरपेक्ष देश भी माना जाता है। लेकिन धीरे धीरे जो प्रेम रूपी जल है उसका अभाव होता जा रहा है, यानी आपसी भाईचारा, आपसी प्रेम यहाँ ख़त्म होता जा रहा है। इसीलिए जो बरगद के समान हमारा विशाल देश भारत है उसमें भी अब सूखापन आ गया है, अर्थात जो सांप्रदायिकता है वो अब बढ़ने लगी है। संप्रदाय की भावना अपने अपने संप्रदाय को बल दे रही है, ना कि पूरे भारतवर्ष को। यहाँ अगर देखें जो छाया कभी शरीर को शांति देती थी वही अब शरीर को झुलसाने वाली गर्मी दे रही है और चारों तरफ एक वीरानापन आ गया है। उसी के लिए लेखक ने यहाँ पर कहा है कि हिंदुस्तान एक सूखा बरगद हो चुका है, यानी जो हमारा देश है उसमें सांप्रदायिक जो दंगे होते हैं समय समय पर, उनको यहाँ पर केंद्र में रखा गया है। तो ये हिंदू मुस्लिम आपसी संबंधों की जो विषमता है वो यहाँ पर दिखाई गई है, जिसके कारण लोगों में असुरक्षा की भावना प्रबल हो जाती है और इन्हीं भावनाओं को सूखे बरगद के प्रतीकात्मक रूप में, संवेदनात्मक रूप से अभिव्यक्त यहाँ लेखक ने किया है। यहाँ अगर हम पात्रों की बात करें तो जो अब्दुल वहीद खान है, ये पिता है किसके? सुहेल और रशीदा के, लेकिन ये प्रगतिशील विचारधारा के एक मुस्लिम हैं, यानी धर्म में ये विश्वास नहीं करते। प्रगतिशील विचारधारा के लोग क्या है, जो ईश्वर में विश्वास नहीं करते अपितु कर्म में भरोसा करते हैं, विश्वास करते हैं। उनके लिए धार्मिक भेदभाव कोई मायने नहीं रखता। ये नास्तिक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। इसके साथ साथ अगर अम्मी की बात करें, जो इन वहीद खान की पत्नी हैं और सुहेल और रशीदा की माता जी हैं, ये एक धार्मिक प्रवृत्ति की महिला है, हमेशा बुर्का धारण कर करके रहती हैं। लेकिन ख़ास बात क्या है कि दोनों के विचार अलग अलग हैं। ये जो वहीद खान हैं ये नास्तिक हैं, लेकिन जो अम्मी है ये पूर्ण रूप से धर्म से जुड़ी हुई है, धार्मिक प्रवृत्ति की महिला हैं। लेकिन फिर भी दोनों का जो दृष्टिकोण है वो धर्म के प्रति अलग अलग है, जीवन के प्रति नहीं। दोनों के बहुत अच्छे संबंध है और दोनों के संबंधों का आधार धर्म नहीं है बल्कि इंसानियत है। यानी जो इंसान का एक दूसरे से प्रेम का भाव है वही यहाँ पर विशेष महत्व रखता है, इंसानियत ही यहाँ पर विशेष महत्व रखती है और दोनों एक दूसरे पर बहुत ही विश्वास और भरोसा करते हैं। यही इनके परिवार की एकता का आधार है। पिता के माध्यम से हिंदुस्तान के चरित्र को, माता पिता के माध्यम से हिंदुस्तान की जो परंपरा रही है, परिवार का जो विचारधारा रही है, उसको दर्शाया गया है कि हिंदुस्तान के जो परिवार हैं वो किस प्रकार मिलजुल कर भरोसे या विश्वास की नींव पर अपने रिश्तों को जीवित रखते हैं। इसके साथ साथ अगर हम सुहेल की बात करें तो सुहेल भी एक प्रगतिशील विचारधारा का या आधुनिक जो पीढ़ी है, युवा वर्ग है, उसको यहाँ पर सुहेल के माध्यम से दिखाया गया है। सुहेल के विचार कैसे हैं, ये भी मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित है, आधुनिक जो विचारधारा है उससे ये प्रभावित है। लेकिन क्योंकि अब्दुल वहीद खान का जो परिवार है ये एक मध्यवर्गीय परिवार है, आर्थिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा संपन्न नहीं है। सुहेल इंजीनियर बनना चाहता था लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। कारण क्या था? क्योंकि उसके पिता के पास इतना धन नहीं था कि वो उसकी फ़ीस भर सके। रशीदा की अगर बात करें तो अब्दुल वहीद खान की बेटी है। इसके साथ साथ ये भी आधुनिक नारी का प्रतीक है। यहाँ पर आधुनिक नारी का को अगर देखें तो उसी का चरित्र इसके माध्यम से, रशीदा के माध्यम से किया गया है। ये पढ़ना चाहती है और अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती है। रशीदा डॉक्टर बनना चाहती है, लेकिन समस्या वही आर्थिक दृष्टि से कमज़ोर होना रशीदा के शिक्षा के मार्ग में बाधा बन जाता है और इसके पश्चात ये भी आर्ट्स की पढ़ाई करती है और क्योंकि ये पढ़ लिख कर डॉक्टर नहीं बन पाती, लेकिन ये एक रेडियो केंद्र में या आकाशवाणी केंद्र में अनाउंसर बन जाती है। विजय की अगर बात करें तो विजय सुहेल का मित्र है। हिंदू धर्म का हिंदू धर्म को मानने वाला है विजय। सुहेल मुस्लिम धर्म का है, लेकिन फिर भी दोनों की आपसी मित्रता बहुत अच्छी है। जो अम्मी है वो भी विजय को अपने पुत्र के समान समझती है। रसीदा और विजय की आपसी आपसी आकर्षण हो जाता है, दोनों में, इन दोनों में प्रेम हो जाता है, लेकिन दोनों का विवाह नहीं हो पाता। यहाँ पर अगर परवेज़ की बात करें तो परवेज़ पाकिस्तान से जुड़ा हुआ है, लेकिन अमेरिका में जाकर रहता है। आधुनिक विचारधारा से संपन्न है, ये एक युवा है जो कि विवाह करने के लिए भारत आना चाहता है और भारत आकर जब इसका विवाह होता है उसके पश्चात ये अमेरिका चला जाता है, लेकिन ये आकर भारत में ही रहना या बसना चाहता है। देखिए, मुस्लिम होते हुए भी ये पाकिस्तानी होते हुए भी पाकिस्तान नहीं जाना चाहता, अपितु भारत में ही आना चाहता है। क्यों? क्योंकि ये भारत की धर्मनिरपेक्षता से प्रभावित है, इसीलिए भारत में आकर अपना घर बसाना चाहता है या यहीं पर आकर ये स्थापित होना चाहता है। इसके साथ साथ कुछ और भी पात्र हैं, जैसे रज़ा वल्ली हैं, ये एक मुस्लिम नेता है, कई बार ये पार्ट, लेकिन जो सुहेल है वो रज़ा वल्ली से प्रभावित है। परंतु अगर देखें तो जो रज़ा वल्ली है ये राजनीति में अपनी जो स्वार्थ प्रवृत्ति को सिद्ध करने वाला या अपने स्वार्थ के लिए राजनीति में आकर कार्य करने वाला व्यक्ति है। सुहेल पहले इस व्यक्ति से प्रभावित होता है, लेकिन जब ये देखता है कि अपने स्वार्थ के लिए जो रज़ा वल्ली है वो अपना, अपनी पार्टी बदल लेता है, तो इससे जो कभी मुसलमानों को हक दिलवाने के लिए, उनके प्रति होने वाले अन्याय के लिए आवाज़ उठाता है, वही रज़ा वल्ली जब दूसरी पार्टी में चला जाता है तो वहाँ पर वो आ, उसकी जो बातें हैं वो उसे बरगलाने वाली लगती हैं और इसीलिए सुहेल का इससे मोह भंग हो जाता है। पहले वो उसी से प्रभावित है। इसके साथ साथ अगर देखें तो यहाँ पर दंगों के समय जो धर्मनिरपेक्षता की विचारधारा है वो कमज़ोर हो जाती है। क्यों? क्योंकि समय समय पर भारतवर्ष में दंगे हो, हो जो धार्मिक सांप्रदायिक दंगे हैं वो यहाँ होते हैं। इसी बात को यहाँ पर विशेष रूप से उठाया गया है। अस्सी के दशक में जमशेदपुर में जो दंगे हुए थे, जिसमें एक उर्दू लेखक की हत्या कर दी जाती है, इस घटनाक्रम को भी विशेष रूप से इसमें शामिल किया गया है। धर्म के आधार पर जो लोगों का विभाजन है वो इस कथानक का मुख्य आधार है। आपसी जो भाईचारा धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है, आज़ादी उन्नीस में हमें मिली, लेकिन आज़ादी के बाद जो तीन दशक की कहानी है, वो लेखक ने अपने दृष्टिकोण से इस उपन्यास में संकलित की है। लेखक का दृष्टिकोण कैसा है? धर्मनिरपेक्ष और प्रगतिवादी या प्रगतिशील विचारधारा से लेखक ने मुस्लिम समाज में जो सांप्रदायिक और धर्मनिरपेक्ष प्रवृत्ति है, उसको दिखाने का प्रयास यहाँ सूखा बरगद में किया है। अब जानते हैं कि सूखा बरगद में ऐसे कौन से मुख्य विषय या मुख्य विशेषताएँ हैं जिनको उठाया गया है, विशेष रूप से जिन विषयों को इस उपन्यास के माध्यम से। देखिए, सबसे पहले इसमें अगर हम विशेषताओं की अगर बात करें तो सबसे पहले जो विशेषता है, ये मध्यवर्गीय समाज का अपने अतीत से जो मोह है, उसको यहाँ पर दिखाया गया है। अतीत से मोह कैसे है? जैसे खानदान, कि हमारा खानदान भूतकाल में हमारा खानदान इस प्रकार से था, अतीत की बातें करते हैं। अतीत में अपने खानदान के बढ़ा चढ़ाकर उदाहरण देना मध्य वर्ग को पसंद है। यहाँ पर जो अपने कुलीनता है या जो अपने बुज़ुर्गों की कुछ ऐसी विशेषताएँ सामने लाकर रखते हैं नई पीढ़ी के, कि हमारे बुज़ुर्ग ऐसे थे, हमारे वालिद ऐसे थे, हमारे अब्बा ऐसे थे। यानी उस अतीत से जुड़ी हुई मध्यवर्गीय समाज की जो मानसिकता है, उसको यहाँ पर दिखाया गया है कि किस प्रकार वो अपने मध्य वर्ग का दम्भ भरते हैं या अपनी कुलीनता का दम भरते हैं, उसमें वो अपने रक्त की शुद्धता की बात करते हैं। लेकिन अगर देखें तो ये हमारे समाज की एक विडंबना है और इस विडंबना को यहाँ विशेष रूप से रखा गया है। इसमें आचरण का दोहरापन हम देख सकते हैं और यही कारण है कि सांप्रदायिक जो विद्वेष या उग्रवाद की जो विचारधारा है, वो यहाँ पर पनपते हुए नज़र आती है। और ये जो समस्या है, लेखक ने पात्रों के माध्यम से ही उठाई है। जो नई पीढ़ी के पात्र हैं, चाहे वो सुहेल है, रशीदा है या विजय है, वो इस बात को अपनी बातचीत के माध्यम से अभिव्यक्त करते हैं कि क्या हम प्राचीन जो कसीदे हैं वही पढ़ते रहें। हम अगर अपनी मध्यवर्गीय सामंती सोच से थोड़ा हटते हैं तो हम अपनी प्राचीन परंपराओं और संस्कृतियों के गुणगान में लग जाते हैं। जो विजय है उसका कथन इस उपन्यास में महत्वपूर्ण स्थान रखता है कि हिंदुस्तान की संस्कृति पर गर्वित होना अनुचित नहीं है, लेकिन यहाँ रशीदा क्या कहती हैं, लेकिन क्या जो सोचा था बस उसी का कसीदा पढ़ते रहना ही काफ़ी है। तुम नहीं समझते कि ये संस्कृति जैसे शब्द अब डिक्शनरी से निकाल दिए जाएँ तो देश के लिए बहुत अच्छा होगा। यानी जैसे जैसे हमारा समाज बदल रहा है वैसे वैसे हमें भी बदलना चाहिए। हमें अपनी उस मानसिकता का त्याग कर देना चाहिए जो हम अपनी प्राचीनता का गुणगान करते हैं या अपनी बुज़ुर्ग पूरी पीढ़ी का गुणगान करते हैं, उसका अब हमें त्याग कर देना चाहिए। कुलीनता और रक्त की जो शुद्धता है उसका दम भरना अब हमें छोड़ देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो अगर हम देखें तो मध्यवर्गीय प्रवृत्ति को उबारने के लिए जो अब्बू हैं, परवेज़ हैं, रशीदा हैं, सुहेल है, इन पात्रों का जो आत्म संघर्ष है वो विशेष रूप से यहाँ पर दिखाया गया है। लेकिन ये इस मध्यवर्गीय प्रवृत्ति को त्यागना चाहते हैं क्योंकि ये सभी प्रगतिशील विचारधारा से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, यानी प्रगतिवादी हैं और प्रगतिशील विचारधारा के माध्यम से ये रिश्तों को, समाज को या देश को नई रोशनी दिखाकर नए रास्तों पर आगे लेकर जाना चाहते हैं। तो मध्यवर्गीय जो हमारा समुदाय है उसका अतीत के प्रति जो मोह है उसको ये तोड़ देना चाहते हैं, क्योंकि हम आगे बढ़ें, नए विचारों को अपनाएँ, नए रिश्तों में नयापन अगर हम लेकर आएँगे तभी हम भविष्य में भी विकास कर सकते हैं, प्रगति कर सकते हैं। इस उपन्यास के घटनाक्रम में रूढ़ियों और नए मूल्यों का द्वंद्व भी दिखाया गया है। रूढ़िवादिता क्या है? जो हमारी धर्म के प्रति हमारी विचारधारा है, हमारी प्राचीन परंपराओं के प्रति जो विचारधारा है, और नए मूल्य क्या है जो आधुनिक या वर्तमान पीढ़ी अपने जीवन में बदलाव लेकर आना चाहती है। जैसे मस्जिद में जाना, जाने पर स्त्रियों के लिए पाबंदी है, लेकिन जो इसमें एक पात्र है, जो फुकूह पात्र है यहाँ पर, फूफू, ये आप ध्यान में दें, वो जो अब्बू की बहन है, ये रशीदा और सोहेल की फूफू हैं, यानी उसके अब्बू की बहन है, वो स्वयं मस्जिद में जाती हैं, कोई उस ओर ध्यान भी नहीं देता। सुहेल और रशीदा की जो अम्मी है वो भी नमाज की पाबंद है, अपने समय पर नमाज की वो पूरी पाबंद है, समय पर नमाज करती है। लेकिन जो रशीदा है या सुहेल है वो इस बात को नहीं मानते, यानी उनके भीतर धार्मिक जो परंपराएँ हैं वो इतनी ज़्यादा कूट कूट कर नहीं भरी, वो इसे पाबंदी से नहीं मानते, बल्कि अपने मन का भरोसा या मन से उसको करना ही वो अधिक महत्व देते हैं, ना कि जो प्राचीन समय से रूढ़िवादी परंपरा चली आ रही है कि कितनी बार नमाज़ पढ़नी चाहिए, किस तरह से पढ़ने चाहिए, रोज़े करने चाहिए, इस बात को वो इतना स्वीकार या मन से स्वीकार नहीं करती। इसके साथ साथ जो शहर शिक्षा का विषय है वो भी यहाँ पर उठाया गया है। जो रशीदा के मामू हैं वो ये मानते हैं कि लड़के और लड़कियों की शिक्षा साथ में नहीं होनी चाहिए, वो इस बात पर क्रोधित हो जाते हैं। लेकिन उसके जो अब्बू हैं रशीदा के, वो आज़ाद ख्याल के हैं और वो सहज शिक्षा के पक्ष में भी हैं। इसके साथ साथ नारी शिक्षा के भी पक्षधर हैं। माना कि उनके पास अधिक आर्थिक रूप से वो सशक्त नहीं है, इसलिए वो रशीदा की डॉक्टर बनने की फ़ीस नहीं दे पाते, लेकिन फिर भी वो उसको पढ़ाते हैं, वो बीए करती हैं और उसके बाद वो नौकरी भी करती हैं, आकाशवाणी में अनाउंसर भी बनती है। इसके साथ साथ जो अब्बू हैं वो जो हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म की रूढ़िवादी विचारधारा है कि हिंदू गायों के मांस का, गाय के मांस का परहेज़ करते हैं और मुस्लिम सूअर के मांस का परहेज़ करते हैं, लेकिन अब्बू इस परंपरा को तोड़ने के लिए सूअर के मांस का सेवन कर लेते हैं। तो ये दिखाता है कि वो किस प्रकार रूढ़ियों का विरोध करते हैं अपने विचारों के माध्यम से, अपने कार्य के माध्यम से।
इसके साथ साथ अब्बू सुहेल को ये समझाते हैं कि जो राजनीति से जुड़े लोग हैं, वो धार्मिक जो विचार है या धर्म को आधार बनाकर केवल अपनी राजनीतिक स्वार्थ को पूर्ण करते हैं, ना कि वो किसी धर्म विशेष का प्रचार प्रसार करते हैं या जो धर्म में जो अनेक समस्याएँ हैं धर्म के मार्ग में, उनको दूर करने का प्रयास नहीं करते, वो केवल अपनी राजनीतिक स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए ही धर्म का प्रयोग करते हैं। लेखक ने अब्बू के चरित्र के माध्यम से हिंदू मुसलमान की समस्याओं को बहुत ही गहराई से समझाने का प्रयास किया है, क्योंकि जो अब्बू हैं वो बार बार इस बात का परिचय देते हैं कि वो किसी धार्मिक आडंबर से जुड़े हुए नहीं हैं। धर्म को इस समस्या का केंद्र बनाया गया है। हमेशा एक धर्म का अपनी श्रेष्ठता को बनाए रखने की जो जी तोड़ कोशिश है, वो दूसरे धर्म को नीचा दिखाने का प्रयास करता है। इन्हीं मूल कारणों को इस उपन्यास में शामिल किया गया है। यानी हमें अपनी जो धार्मिक संकीर्णता है या धर्म का जो व्यवसायीकरण है, जिसके कारण हिंदू मुस्लिम या हिंदू मुसलमान जैसी समस्याएँ आ रही है और जो शासक है वो इसे अपना, इससे अपना फ़ायदा उठाते हैं। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो मध्यवर्गीय परिवार में जो किशोर अवस्था के युवक और युवती हैं, उसके सामने एक और समस्या होती है, वो समस्या है सेक्स की समस्या। उसको भी इस उपन्यास में विशेष तौर पर उठाया गया है और किसके माध्यम से? रशीदा और विजय के माध्यम से। विजय और रशीदा आपस में प्रेम करते हैं और इसी प्रेम भाव में बहकर वो शारीरिक संबंध भी स्थापित कर लेते हैं। और लेकिन इस संबंध के पश्चात रशीदा जो है वो अपराध बोध से ग्रस्त हो जाती है। ये मध्यवर्गीय नैतिक सोच का परिचय है कि रशीदा मध्य, क्योंकि रशीदा मध्य वर्ग से जुड़ी हुई है और उसके मन में इस बात को लेकर अपराध भाव आ जाता है कि उसने विजय के साथ संबंध स्थापित कर लिए और बाद में वो मानती है कि इस भूल का कोई प्रायश्चित संभव नहीं है, लेकिन धीरे धीरे वो इस बात को समझ जाती है और वो इस घटना को एक स्वाभाविक घटना मानकर अपराध बोध से मुक्त हो जाती है। और बाद में जब विजय उसके सामने विवाह का प्रस्ताव रखता है तो वो उस प्रस्ताव को ठुकरा देती है, क्योंकि वो करुणा और दया का पात्र नहीं बनना चाहती। तो इस तरह से जो मध्यवर्गीय नैतिकता का जो अतिक्रमण करने का प्रमाण वो यहाँ पर देती है। तो ये कुछ हमारी रूढ़िवादिता है जिस पर जो नए मूल्य स्थापित करने का प्रयास नई पीढ़ी कर रही है या जो वर्तमान युवा वर्ग कर रहा है, उन दोनों का आपसी द्वंद्व यहाँ पर दिखाया गया है। तीसरी जो मुख्य बात है वो है मध्यम वर्ग का जो आर्थिक संघर्ष है। देखिए, जो मध्य वर्ग है वो आर्थिक दृष्टि से इतना संपन्न नहीं होता कि वो अपनी सारी ज़रूरतें पूरी कर सके। यहाँ पर जो अब्बू हैं वो उनको अगर देखें तो ना तो वो फिजूल खर्च है और ना ही समझौता परक। इसीलिए उनके जो खाता पीता परिवार है, लेकिन अर्थ धन के अभाव या अर्थाभाव का एहसास उन्हें बार बार होता है। रशीदा और सुहेल के पास कुछ गिनती की ही यूनिफॉर्म है, जिन्हें वो संभाल कर पहनते हैं। रशीदा को बार बार ये डर लगता है कि कहीं उसका नाम उन बच्चों में शामिल ना हो जाए जो स्कूल में फ़ीस नहीं भर सकते। और इसी आर्थिक संघर्ष के कारण रशीदा अपना साइंस विषय छोड़कर आर्ट्स में दाखिला ले लेती है। और इसी मजबूरी को आधार बनाकर जो रशीदा है वो औरों से अपनी तुलना करती है कि कौन है, उसके जो सखियाँ हैं, उसकी जो सहेलियाँ हैं, किसका जीवन किस प्रकार से व्यतीत हो रहा है, वो आपस में तुलना करती है। लेकिन उपन्यास जैसे जैसे आगे बढ़ता है, रशीदा के चरित्र में परिवर्तन आता है और वो एक कामकाजी महिला के रूप में उभर कर सामने आती है। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि माना कि उनके पास आर्थिक संपन्नता नहीं है, लेकिन अपने जीवन संघर्ष के पश्चात वो अपने जीवन के जो इच्छाएँ हैं या जो वो अपना स्थान समाज में प्राप्त करना चाहते हैं, वो प्राप्त करने में पूर्णतः सक्षम भी अपने आप को सिद्ध करते हैं। यानी मध्यम वर्ग में जो आर्थिक समस्याएँ आती है, जीवन में जो संघर्ष करना पड़ता है धन के अभाव के कारण, उसका चित्रण या रशीदा, सुहेल और अब्बू के माध्यम से किया गया है। इसके बाद अगर देखें मध्यवर्गीय नारी का बदलता बिंब, यहाँ पर अगर हम विचार करें इस उपन्यास को आधार बनाकर, तो सूखा बरगद में लेखक ने मुस्लिम मध्य वर्ग की नारी के सोच और व्यवहार में जो धीरे धीरे परिवर्तन आ रहा है उसको यहाँ दिखाया है। एक और रशीदा की माँ है और उसके समकालीनों की जो पीढ़ी है जो अशिक्षित है, पर्दा प्रथा और रूढ़िवादिता के बीच में पल पल कर बड़ी हुई है और वो आज भी उसे निभा रही है। दूसरी ओर अगर देखें रशीदा है, रज़िया है, जो नई पीढ़ी की स्त्रियाँ हैं और उच्च शिक्षा प्राप्त कर रही हैं, ज़रूरत पड़ने पर नौकरी भी कर रही हैं। तो इससे देखें तो जो रूढ़िवादी विचारधारा है उसका विरोध भी वो करती है। यहाँ उपन्यास में जो फूफू पात्र है वो एक ऐसी औरत है जो अपने पति की मृत्यु के पश्चात अपने आप को नमाज और इबादत में डुबो देती है। रशीदा की जो माँ है अम्मी, वो भी मजहबी संस्कारों से जकड़ी हुई है। इसके साथ साथ सुहेल और रशीदा की जो तालीम की बात करती है वो भी माँ के द्वारा ही की जाती है। माना कि वो रूढ़िवादी विचारधारा से जुड़ी हुई है, वो धार्मिक संकीर्ण विचारधारा से जुड़ी हुई है, लेकिन सुहेल और रशीदा की तालीम दिलवाने में वो अपना विशेष योगदान देती है। तो यहाँ पर अब्बू जो हैं वो प्रगतिशील विचारधारा के व्यक्ति हैं, वो भी अपनी बच्ची को पढ़ाने के लिए या रशीदा को पढ़ाने के लिए अपना पूरी वो कोशिश करते हैं। तो ये देखें अगर इसमें तो जो वर्तमान समय में नारी के जीवन में उतार चढ़ाव है या जो मध्यवर्गीय नारी का जो बदलता या परिवर्तित होता हुआ जीवन है, वो यहाँ पर बहुत ही सुंदर तरीके से रेखांकित किया है इस उपन्यास के घटनाक्रम के माध्यम से।
अंतिम जो विशेषता है वो हम देख सकते हैं सकारात्मक धार्मिक धर्मनिरपेक्ष सोच। देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ, जो अल्पसंख्यक मुस्लिम वर्ग है, उनके मन में ये विचार चल रहा था कि यहाँ पर हमारे साथ बुरा व्यवहार किया जाएगा या यहाँ पर हमारे साथ दोगला व्यवहार किया जाएगा। लेकिन इस उपन्यास के माध्यम से लेखक ये दिखाना चाहते हैं कि धीरे धीरे जो शिक्षा के प्रचार प्रसार और प्रगतिशील विचारों के संपर्क में आने से ये चाहे वो हिंदू धर्म से जुड़े हुए लोग हैं, चाहे वो मुस्लिम वर्ग से जुड़े हुए लोग हैं, उनमें परिवर्तन आ रहा है। और ये परिवर्तन उन्होंने अब्बू के माध्यम से भी दिखाने का प्रयास किया है। शिक्षित वर्ग ये सोचने लगा है कि हमें इसी मिट्टी में एक दिन दफन हो जाना है, इसलिए अलगाव या बेगानापन नहीं होना चाहिए। पुरानी पीढ़ी के समझदार और उदार मुसलमान हिंदू मुसलमानों के संदर्भ में न सोचकर अब इंसान के रूप में सबको देखने के कायल थे। यानी सब देखना चाहते थे कि इंसानियत के रूप में, ना वो हिंदू के पक्षधर है, ना वो मुसलमानों के पक्षधर हैं, बल्कि वो इंसानियत के पक्षधर हैं। इसीलिए अगर नई पीढ़ी की बात करें तो हिंदू मुसलमान के संदर्भ में समस्याओं को न देखकर वर्गों के रूप में देखना चाहती है। यह नई पीढ़ी हिंदू और मुसलमान दोनों से अपेक्षा करती है कि, कि वो गंगा जमुनी संस्कृति को बढ़ावा दे और अपने स्वार्थों को भूल कर कुछ न कुछ कुर्बानी अवश्य दे। हिंदू मुसलमानों के आपसी मेलजोल का एक संदर्भ विवाह संबंध है, लेकिन नई पीढ़ी क्या पाती है कि अभी समाज इस क्रांतिकारी परिवर्तन के लिए तैयार नहीं है। इसीलिए उपन्यास में विजय और रशीदा के प्रणय प्रसंग को विवाह के रूप में तब्दील होते हुए नहीं दिखाया गया, क्योंकि ये धर्मनिरपेक्ष सोच पनप रही है, लेकिन अभी तक ये फल फूल नहीं रही। परंतु फिर भी इसमें अगर हम देखें तो चाहे वो अब्बू है, रशीदा है, विजय है या सुहेल है, इनके माध्यम से ये बताने का प्रयास किया है कि धीरे धीरे मध्य वर्ग की मानसिकता बदल रही है, उसको ये बताना चाहते हैं इस उपन्यास के माध्यम से। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि लेखक ने सूखा बरगद नामक उपन्यास में आज़ादी के बाद की जो राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जो बदलाव हो रहे हैं, उनको पूर्णतः अभिव्यक्त करने की कोशिश की है। इसके साथ साथ जो निम्न मध्य वर्ग के जीवन का यथार्थ चित्रण यहाँ पर किया है, जो मुस्लिम जीवन का यथार्थ है, वो भी बहुत ही गहराई से यहाँ अभिव्यक्त किया है। युवा पीढ़ी किस प्रकार शिक्षित हो रही है, जो नारी वर्ग है, लड़कियों की नौकरी, जो लड़कियों की शिक्षा है, उसके उसमें जो बदलाव आ रहा है उसको भी यहाँ पर उठाया गया है। इसके साथ साथ ये रूढ़िवादीता को, रूढ़िवादी जो विचारधारा है उसका त्याग करके प्रगतिशील विचारधाराओं को स्पष्ट करना चाहते हैं अपने पात्रों के माध्यम से। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है जो तत्कालीन सामाजिक परिस्थितियों को, इसके साथ साथ जो आर्थिक परिस्थितियाँ हैं, सांस्कृतिक परिस्थितियाँ हैं, या इसके साथ साथ अगर हम देखें तो समाज में जो नए बदलाव आ रहे हैं, चाहे वो मार्क्सवादी विचारधारा है, चाहे प्रगतिशाली, प्रगतिशील विचारधारा है, उनको इन पात्रों के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये उपन्यास आप समझने में सफल हुए हैं। देखिए, ये उपन्यास एक बहुत बड़ी कृति होती है जिसे हमें बहुत बारीकी से समझना पड़ता है। इस दस मिनट के वीडियो में मैं इसे सिर्फ मोटे तौर पर आपको बताने में सक्षम हूँ। इसको बारीकी से समझने के लिए आप इसे पढ़ें अवश्य, क्योंकि बहुत अच्छा उपन्यास है और आपको पढ़ना भी चाहिए। तो इसलिए केवल इस वीडियो से ना जुड़े रहें, बल्कि इस उपन्यास को भी पढ़ें। लेकिन इस उपन्यास की मोटे तौर पर जो इस कथा में सम्मिलित जो बातें हैं, मुख्य बातें हैं या मुख्य जो मुद्दे हैं, वो मैं आपको बता रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आए आए होंगे। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।